Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं वर्क ENERGY & POWER। तो जैसा कि आपको पता है कि हम यहाँ पे KVS का सिलेबस जो है हमारा उसको हम कंप्लीट कर रहे हैं। तो देखिए इसके पीछे हमने बहुत कुछ कंप्लीट कर लिया है और आज का हमारा टॉपिक है वर्क ENERGY & POWER। ये थोड़ा लेंदी चैप्टर है, लेकिन कोई नहीं फ्रेंड्स, इसको हम आज ही कंप्लीट करेंगे। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले देखिए हमने क्या-क्या कवर कर लिया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने motion, force and Newton's law, gravitation, flotation हम अभी नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। यहाँ पे हमारा आज क्या है, वर्क ENERGY & POWER। तो यहाँ पे हमको क्या-क्या पढ़ना है friends, work done by a force, energy, power, kinetic and potential energy, law of conservation of energy. तो आज हम इसको डिस्कस करने वाले हैं। जहाँ तक हमारी कोशिश रहेगी इसको हम आज ही ख़त्म करेंगे। तो देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बत-, यहाँ पे बता दूँ कि ये सारा कुछ इंग्लिश में लिखा, लेकिन मैंने आप जैसे आप लोगों ने बोला कि हिंदी में भी चाहिए हमको, तो मैं आप लोगों के लिए लास्ट में यहाँ पे हिंदी में सब कुछ जो है लगा दी हूँ। तो अगर आपको हिंदी में चाहिए, आप NCERT पढ़ेंगे तो जितना मैं समझाती हूँ आपको टोटली मिल जाएगा। लेकिन फिर भी देखिए आप लोग के ईजीनेस के लिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो मैं वहाँ पे आपको पूरा हिंदी में बताऊँगी, लेकिन आप जब मैं पीडीएफ दूंगी टेलीग्राम पे तो यहाँ से डायरेक्ट पढ़ लेना। अब जैसे मैं यही चीज़ इंग्लिश में भी वहाँ बताऊँगी, लेकिन ये आप यहाँ पे आके हिंदी में पढ़ लेना तो ईजी हो जाएगा। मैं लास्ट में इसका रीडिंग भी कर दूंगी एक बार, जितना भी समझाऊंगी। तो चलिए देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आता हमारा वर्क डन। तो सबसे पहले जब वर्क का नाम हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में क्या आता है, मतलब वर्क क्या है। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है हमारा, व्हाट इज वर्क, वर्क क्या है। तो अब, अब आप लोग सोचेंगे वर्क क्या है, तो मैं आपको बताऊं, वर्क जो है फ्रेंड्स वो हमारा एक तो होता है मेंटल वर्क, एक होता है हमारा फिजिकल वर्क। क्या होता है, एक होता है हमारा मेंटल वर्क, एक होता है फिजिकल वर्क। अब जैसे आप लोग दिन भर बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं, ये क्या हो गया, मेंटल वर्क। आप कुछ रिवाइज कर रहे हैं, कुछ लर्न कर रहे हैं, ये क्या हो गया, मेंटल वर्क। आप बैठे बैठे कुछ सोच रहे हैं, ये क्या हो गया, मेंटल वर्क। लेकिन हमको यहाँ पे हमारे फिजिक्स में मेंटल वर्क के बारे में डिस्कस नहीं करना है, यहाँ पे हम मेंटल वर्क नहीं पढ़ेंगे, हमको तो पढ़ना है यहाँ पे फिजिकल वर्क। फिजिकल वर्क क्या है, अब यहाँ पे सवाल आता है फिजिकल वर्क क्या है। तो फ्रेंड्स फिजिकल वर्क वो है जब हम किसी भी चीज़ पे फोर्स लगाते हैं और वो डिस्प्लेस करती है। क्या करते हैं, हम उस पर फोर्स लगाते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाएंगे और वो डिस्प्लेस करेगी, यानी उसका पोजीशन चेंज होगा, वो एक जगह से दूसरे जगह पे जाएगी, तभी हम उसको क्या बोलेंगे कि वहाँ पे वर्क हुआ है। अब जैसे आप लोग दिन भर बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं तो क्या आप बोल, क्या मैं बोलूँ कि आप लोग, अ, मतलब वर्क डन कर रहे हैं, आपने कुछ वर्क किया? बिल्कुल नहीं, आपने कोई भी वर्क नहीं किया। तो ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट होते हैं जहाँ पे हमको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ वर्क हुआ है। अब जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, एक कुली है स्टेशन पे, उसने अपने सिर पे जो है वो सामान ले रखा है, तो उसमें कुछ वर्क डन है? हम बोलते हैं नहीं, वहाँ तो जीरो वर्क डन होता है। लेकिन हमको तो ऐसा लगता है ना कि कुली ने कुछ ना कुछ काम किया है।
लगता है ना ऐसा कि कुली ने कुछ ना कुछ काम किया है, लेकिन फिर भी वहां पे वर्क डन क्या होता है, जीरो होता है। तो ऐसा क्यों होता है, वर्क डन आखिर है क्या? तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आता हमारा वर्क डन का डिफिनीशन। तो यहाँ पे क्या है, व्हेन अ फोर्स, जब एक फोर्स जो है, जब एक बल एक्ट ऑन अ ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट पे काम करती है, मान लीजिए इधर से हमने फोर्स लगाया किसी भी ऑब्जेक्ट पे, तो क्या हुआ, ऑब्जेक्ट मूव, जब ये ऑब्जेक्ट क्या करेगा, मूव करेगा, we call it force has done work on object. फिर हम क्या बोलेंगे कि इस फोर्स ने इस ऑब्जेक्ट पे कुछ ना कुछ काम किया है। अगर मान लीजिए आप एक दीवार पे ऐसे खूब तगड़ा हाथ से मतलब धक्का लगाते रहिए, लेकिन दीवार तो वही है, जहाँ थी वही है, वो डिस्प्लेस थोड़े ना कर रही है। अब आप अपनी चाहे जितनी भी ताकत लगा दीजिए, दीवार वही है, वो डिस्प्लेस नहीं कर रही है, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, वर्क डन क्या है, जीरो है बोलेंगे ना। मान लीजिए खूब बड़ा सा चट्टान है, आप उस पर कितना भी जोर लगाते रहिए, अगर वो अपने जगह से नहीं हिला, डिस्प्लेस नहीं हुआ, उसकी पोजीशन चेंज नहीं हुई, तो हम क्या बोलेंगे, वहां पे वर्क डन क्या है, जीरो है। तो उसी तरह से अगर आप मान लीजिए आठ घंटे दस घंटे पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए, लेकिन आप कहीं कुछ डिस्प्लेस थोड़े ना हो रहे हैं, आप तो मेंटल वर्क कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या बोला, जब एक फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट पे बल लगाती है और वो ऑब्जेक्ट मूव कर जाता है, अपने एक स्थान से दूसरे स्थान पे चला जाता है, तब हम उसको बोलते हैं कि वहां पे कुछ ना कुछ काम हुआ है, फोर्स ने कुछ ना कुछ काम किया है। अब देखिए दूसरे लैंग्वेज में इसको हम क्या बोल सकते हैं, work done defined as product of force and displacement. तो यहाँ पे हमने क्या बोला, एक तो कोई मतलब बल जो है, जो फोर्स है, वो कुछ ना कुछ काम करेगी, तो काम कब करेगी, जब वो ऑब्जेक्ट जो है डिस्प्लेस होगा, अपने पोजीशन को चेंज करेगा। अब यहाँ पे एक लाइन आता है, done in direction of force. अब जैसे मान लीजिए आपने, जैसे ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट इधर डिस्प्लेस हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट इसका इधर हो रहा, फोर्स आप इधर लगा रहे हैं, फोर्स आप इधर लगा रहे हैं और ये डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा, तो क्या यहाँ पे कोई वर्क डन हो रहा? बिल्कुल नहीं, यहाँ पे वर्क डन क्या है, जीरो है। तो फ्रेंड्स वही यहाँ पे बोला जा रहा है, जो वर्क डन होता है उसको कैसे हम डिफाइन करते हैं, product of force and displacement in direction of force. जिस दिशा में, जिस दिशा में फोर्स लगेगी उसी दिशा में डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए, अदरवाइज क्या हो जाएगा, वर्क डन हमारा जीरो हो जाएगा। अभी हम इसको नेक्स्ट डिस्कस भी करने वाले हैं। तो क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, जो हमारा वर्क डन होता है, अब जैसे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मीन्स क्या होता है, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह से इसका फार्मूला भी तो होता है, work done equal to F into S. कभी कभी हम एफ इंटू डी भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसको हम डिस्प्लेसमेंट या तो डी से दिखाइए या फिर एस से, तो आप कोई कुछ भी मान लीजिए यहाँ पे। तो क्या हो गया, इन दोनों का प्रोडक्ट हो गया, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करके हमारा वर्क डन आता है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये है कि जो भी डिस्प्लेसमेंट होगा, जो भी फोर्स लगेगा, डिस्प्लेसमेंट होगा, वो फोर्स के डायरेक्शन में भी डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, यानी जिधर फोर्स लग रही है उधर ही हमारा डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। अगर फोर्स इधर लग रही है, डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, तो भी क्या हो जाएगा, फोर्स यहाँ पे तो अभी हम इसको देखने वाले हैं कब निगेटिव होगा, कब जीरो होगा, कब पॉजिटिव होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आता है हमारा वर्क डन जो होता है वो क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी। तो मैंने आपको क्या बताया था, जो हमारा फोर्स होता है वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी। जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी। लेकिन जो फ्रेंड्स हमारा वर्क डन है, जो इन्हीं दोनों का क्या है, प्रोडक्ट है, ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी। ध्यान देना, फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन हमारा वर्क डन जो है वो क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। और इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, जूल होती है। सीजीएस यूनिट क्या होती है, अर्ग होती है। और फ्रेंड्स इसका फॉर्मूला आप लोग तो पता ही चल गया होगा, W equal to F into S या फिर एफ इंटू डी, यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब देखिए यहाँ पे इसका जो ये मतलब अगर मान लीजिए आपसे एग्जाम में पूछ लिया कि वर्क डन की यूनिट क्या है, अब वहाँ पे जूल ना देके वो क्या दे सकता है, न्यूटन मीटर। न्यूटन मीटर कैसे, जो हमारा फोर्स होता है उसका यूनिट क्या होता है, न्यूटन। जो हमारा डिस्प्लेसमेंट होता है उसका यूनिट क्या है, मीटर। तो क्या हो गया, न्यूटन मीटर। तो हमारा जो वर्क डन है उस, उसकी यूनिट को हम न्यूटन मीटर भी बोल सकते हैं, और इसी न्यूटन मीटर को हम जूल लिख देते हैं ऐसे ही। तो अगर जूल ना देके वहाँ पे न्यूटन मीटर, न्यूटन मीटर दे दे तो आप कंफ्यूज मत होना, वही जूल को ही हम न्यूटन मीटर बोलते हैं। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आता हमारा positive work, negative work, zero work. ये कब कब कैसे कैसे होता है, तो चलिए यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पॉजिटिव वर्क, पॉजिटिव वर्क क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट जो है मूव कर रहा है, कोई ऑब्जेक्ट क्या कर रहा, मूव कर रहा, ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा, और आप फोर्स भी किस इसी डायरेक्शन में फोर्स भी लगा दीजिए, यानी कोई ऑब्जेक्ट जिस दिशा में मूव कर रहा आप फोर्स उसी दिशा में उसी डायरेक्शन में लगा दीजिए, तो क्या हो जाएगा, हमारा वर्क डन क्या होगा, पॉजिटिव होगा। यानी जो भी ऑब्जेक्ट है वो किसी भी फोर्स मतलब फोर्स से जिस दिशा में इसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा उसी दिशा में आप फोर्स भी लगा दीजिए। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या है हमारा डिस्प्लेसमेंट इस साइड में हो रहा, हमने फोर्स भी इसका इसी साइड में लगा दिया, तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे जो वर्क डन है वो पॉजिटिव होगा। यानी इफ एफ यानी force and displacement has same direction, work done is positive. यानी जब, जब जिस दिशा में ऑब्जेक्ट जा रही उसी दिशा में हम फोर्स भी लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा वर्क डन पॉजिटिव हो जाएगा। और यहाँ पे angle between F and S is zero, यानी इनके बीच में एंगल क्या है, जीरो है। अब देखिए इट इंक्रीजेज द स्पीड, यानी अगर मान लीजिए कोई भी वस्तु जिस दिशा में जा रही है उसी दिशा में हम उसको धक्का दे देंगे। मान लीजिए आपकी कोई सिस्टर जो है, कोई ब्रदर, कोई भी मतलब साइकिल चला रहे हैं, तो वो जैसे साइकिल चला रहे हैं आप उनको पीछे से धक्का दे दीजिए, तो जिस दिशा में जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में और तेजी से जाने लगेंगे, यानी क्या होगी, उनकी स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी, यानी एसिलरेशन वहां पे उनका इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पे आता है फ्रेंड्स हमारा निगेटिव वर्क, वर्क डन। अब क्या है, मान लीजिए ऑब्जेक्ट जिस दिशा में मूव कर रही है हमको उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाना है। ऑब्जेक्ट जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जब हम फोर्स लगाएंगे तो क्या होगा हमारा निगेटिव वर्क। अब निगेटिव वर्क तो अब क्या होगा फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए आपकी जो सिस्टर जा रही है वो खूब तेज साइकिल चला रही है, अब उसको नहीं पता कि वो साइकिल कैसे रोके, अब वो बोल रही बचाओ बचाओ रोको रोको, तो आप क्या करेंगे, उसका जो उसको पीछे से पकड़ के खींच लेंगे, यानी वो इस इस दिशा में वो डिस्प्लेस कर रही थी, इस दिशा में जा रही थी, आप क्या करेंगे उसको इस दिशा में फोर्स लगाएंगे, यानी जिस दिशा में कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसके अपोजिट दिशा में जब आप फोर्स लगाएंगे तो क्या होगा, हमारा वर्क वर्क डन जो है वो निगेटिव होगा। यानी व्हेन, यानी इफ एफ एंड एस, यानी हमारा जो फोर्स है और डिस्प्लेसमेंट है आर इन अपोजिट डायरेक्शन, तो वर्क डन क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा। अब यहाँ पे इनके बीच में angle between F and S क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। इस तरह से क्या हो जाएगा इनके बीच में एंगल 180 डिग्री। अब जैसे देखिए ऑब्जेक्ट इस दिशा में, आपने फोर्स लगाया इस दिशा में, यहाँ पे एंगल क्या हो गया 180 डिग्री। तो अब देखिए friends, it will decrease the speed, यानी वो जिस दिशा में जा रहा था आपने उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाया, उसको पीछे से पकड़ के खींच लिया, अब क्या होगा, उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और इसमें हमने मोशन में इसको पढ़ा भी था, इसी को हम क्या नाम दे देते हैं, रिटार्ड। यानी जब भी कोई वस्तु मूव कर रही है उसको जब हम पुल कर लेंगे, खींच लेंगे, तो वो रुकने लगेगी धीरे धीरे, तो वो जो रुकती है उसको हम क्या बोल देते हैं, रिटार्डेशन। और जब उसकी स्पीड को बढ़ा देते हैं तो एसिलरेशन, जब स्पीड को घटा देते हैं यानी रोक देते हैं तो रिटार्डेशन। तो इसको हमने डिस्कस कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आता हमारा नेक्स्ट केस क्या है, जब मतलब वर्क डन जीरो कब होगा, यहाँ पे जीरो वर्क डन। तो मैंने अभी आपको क्या बताया, जो भी हमारा वर्क डन होता है वो क्या होता है, एफ इंटू एस, यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अगर मान लीजिए मैंने आपको क्या बताया, आप किसी भी चीज पे फोर्स लगा रहे हैं लेकिन वो मूव नहीं कर रही, अपना पोजीशन चेंज नहीं कर रही है, यानी वो डिस्प्लेस नहीं कर रही है, तो यहाँ पे इसका वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी अगर हमारा डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब अगर मान लीजिए कोई भी चीज डिस्प्लेस कर रही है लेकिन आप उस पर कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं, यानी फोर्स क्या हो गया, जीरो, तो भी हमारा वर्क डन जीरो हो जाएगा। अब अगर फ्रेंड्स मान लीजिए कोई भी चीज ना तो मूव कर रही, यानी ना तो वो डिस्प्लेस कर रही है, ना ही वहां पे कोई फोर्स है, यानी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों जीरो हैं, तो भी हमारा वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो। यानी या तो वहां पे कोई फोर्स ना हो तो भी वर्क डन जीरो, या तो वो कोई ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस ना करे तो भी वर्क डन जीरो। अगर मतलब कोई बात, जो कोई भी, कोई भी ऑब्जेक्ट ना तो वो मूव करे, यानी ना तो वो डिस्प्लेस करे, ना ही उस पर कोई फोर्स लगे, तो भी हमारा वर्क डन जीरो। लेकिन क्या इसके अलावा भी कुछ ऐसा है कि मतलब हमारा यहाँ पे जैसे देखिए मान लीजिए अगर यहाँ पे मतलब ऐसा भी केस हो सकता है कि अगर हमारा कोई ऑब्जेक्ट मूव की मूव भी कर रहा है यानी डिस्प्लेस भी हो रहा है और वहाँ पे फोर्स भी लग रहा है, क्या फिर भी वर्क डन जीरो हो सकता है? तो यस हो सकता है, वही यहाँ पे हमको डिस्कस करना है। तो अब देखिए मान लीजिए फ्रेंड्स ये हमारा, ये है हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट हमारा इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, लेकिन हम फोर्स किधर को लगा रहे हैं, नीचे की साइड में। तो क्या हो गया, हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इस साइड में मूव कर रहा, फोर्स हम नीचे की साइड में लगा रहे हैं। अब यहाँ पे इनके बीच में एंगल क्या हो गया, 90 डिग्री। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो हमारा वर्क डन है वो जीरो, क्या हो जाएगा हमारा वर्क डन जीरो, क्योंकि यहाँ पे 90 डिग्री है। वैसे भी मैंने आपको बताया था अगर कोई भी चीज मतलब जो, हाँ, इसका डिफिनीशन क्या है वर्क डन का, कि कोई भी चीज जिस दिशा में डिस्प्लेस कर रही है उसी दिशा में उसका फोर्स भी लगना चाहिए, यानी फोर्स के डायरेक्शन में ही डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। लेकिन यहाँ तो क्या हो रहा, यहाँ तो जा रही है वस्तु इस साइड में, फोर्स लगा रहे हैं हम इस साइड में, तो क्या हो जाएगा हमारा वर्क डन जीरो। तो आप याद रखिएगा जब भी वर्क डन जीरो होता है तो angle between F and S यानी फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल क्या होता है, 90 degree. It will not affect the motion of the object along the displacement, यानी जो हमारा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ये इसके मोशन को जो है अफेक्ट नहीं करेगा, इसके मोशन पे कोई भी, अ, इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए क्वेश्चन कैसे आएगा, a girl pushes a book by applying a force of 10 newton, यानी मान लीजिए कोई सा एक टेबल है, उस पर कोई एक क्या है, कोई एक बुक है, तो क्या है एक गर्ल जो है वो पुश करती है बुक को by applying a ten newton, 10 newton force. तो यहाँ पे वो कितना लगा रही है, 10 न्यूटन का force. Find the work done by the force in displacing the book through 30 C M along, यानी अलोंग मीन्स क्या हो गया, उसी डायरेक्शन में, यानी जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा उसी डायरेक्शन में 30 सेंटीमीटर डिस्प्लेस करने के लिए क्या हमको निकालना है, यहाँ पे फोर्स दिया है, डिस्प्लेस कर रहा है, यानी यहाँ पे हमको यस दिया है, जो उसका क्या है डिस्प्लेसमेंट है वो 30 सेंटीमीटर अलोंग द डायरेक्शन। तो यहाँ पे हमको फाइंड द वर्क डन, यहाँ पे हमको क्या फाइंड करना है, वर्क डन। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमको फोर्स दिया, यहाँ पे हमको डिस्प्लेसमेंट दिया। अब हम क्या कर देंगे, यहाँ पे देखिए सेंटीमीटर में है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, जो हमारा, जो हमारा वर्क डन होता है उसका यूनिट क्या है, न्यूटन मीटर। क्या है, न्यूटन मीटर। तो यहाँ पर तो सेंटीमीटर में दे दिया। देखिए फिजिक्स में ज्यादातर काम आसान कब हो जाएगा न्यूमेरिकल, जब आप यहाँ पे इसके यूनिट पे ध्यान देने लगेंगे। आप क्या करेंगे, आप इसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देंगे, thirty into ten equal to three hundred ऐसे कर देंगे। लेकिन आप यहाँ पे देखिए मैंने आपको क्या बताया था, न्यूटन मीटर, इसी को हम क्या बोलते हैं, जूल भी बोलते हैं। तो न्यूटन मीटर जब उसका यूनिट है तो यहाँ हम सेंटीमीटर नहीं ले सकते हैं, यहाँ हमको मीटर लेना पड़ेगा।
तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे इसको टेन से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा मीटर में चेंज हो जाएगा। तो अब देखिए work done equal to F into S, यानी टेन इंटू टेन न्यूटन का फोर्स है, ten into zero point three upon ten, क्योंकि ये अपान टेन, क्योंकि यहाँ पे हमको मीटर में चेंज करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ से ये कट जाएगा, हमारा थ्री जूल जो है वो वर्क डन आ जाएगा। अब अगर यहाँ पे ये माइनस में आया होता तो हम बोलते हैं निगेटिव वर्क डन, लेकिन ऐसा कुछ आया नहीं है तो हमारा पॉजिटिव वर्क डन। अब आप, अब आप यहाँ पे कैसे समझ सकते हैं कि हमारा मतलब जिस दिशा में डायरेक्शन है उस, हाँ, जिस जिस डायरेक्शन में हमारा जो है डिस्प्लेसमेंट है उसी डायरेक्शन में फोर्स भी है, कैसे पता कर सकते हैं? इस वर्ड से। जैसे दिया है ना अलोंग, अलोंग मीन्स क्या होता है, कोई चीज ऐसे जा रही इसी के अलोंग यानी इसी के साथ साथ, इसी को हम बोलते हैं, क्या बोल देते हैं, अलोंग यानी उसी डायरेक्शन में। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, a ball of mass two K G, एक जो है क्या है, एक बॉल है उसका मास कितना है, टू के जी है। Thrown upward reaches a maximum height, उसको अपवर्ड की यानी ऊपर की दिशा में उसको थ्रो किया जाता है, फेंका जाता है। मैक्सिमम हाइट कितना है, सेवन पॉइंट जीरो मीटर, यानी इसका यस कितना हो गया, सेवन मीटर। अब सेवन पॉइंट जीरो को आप सेवन लिख सकते हैं नॉर्मली ऐसे। कैलकुलेट द वर्क डन, क्या निकालना हमको, work done by the force of gravity during the vertical displacement. Vertical, अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड क्या आ गया, वर्टिकल। वर्टिकल क्या होता है, मतलब ऑब्जेक्ट इस साइड में जा रहा तो उस, इसके वर्टिकल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वर्टिकल। तो ये हमारा क्या है, ये है हमारा ऑब्जेक्ट, ये कितने का है, टू के जी का। अब क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो, वो कितना है, सेवन मीटर। कितना है यहाँ पे, सेवन मीटर। लेकिन यहाँ पे क्या बोला है, calculate the work done by the force of gravity. Gravity बोल दिया ना, तो ग्रेविटी में क्या होता है, F equal to M G. यहाँ पे ग्रेविटी में हम क्या लेते हैं, F equal to M G लेते हैं। तो जी का मान आ, मैंने आपको ग्रेविटेशन में बताया ही था, जी की वैल्यू कितनी होती है, टेन, या फिर हम इसको नाइन पॉइंट एट लेते हैं, मतलब ये वाला ज़्यादा सही होता है, लेकिन हम कैलकुलेशन को ईजी बनाने के लिए यहाँ पे टेन ले लेते हैं। तो जी की वैल्यू टेन है, एम की वैल्यू दी है टू के जी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हमको पता ही है, F equal to M G, तो क्या हो जाएगा, या फिर एफ इक्वल टू हमने क्या पढ़ा था, एम ए, ये हमारा एसिलरेशन, ये जो हमारा F equal to M A होता है, ये तो हमने मोशन में पढ़ा था, ये ए जो है एसिलरेशन ये भी होता है, लेकिन जो हमारा जी होता है ये एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है। यहाँ पे हमको ग्रेविटी के द्वारा ही निकालना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, F equal to M G, तो एम दिया है टू के जी, जी का मान होता है टेन, तो two into ten equal to कितना हो जाता है, ट्वेंटी एन, यानी ट्वेंटी न्यूटन। तो अब यहाँ पे हमको यह पता चल गया ट्वेंटी न्यूटन, हमारा डिस्प्लेसमेंट है सेवन मीटर, तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, अब जैसे देखिए ये ऊपर की साइड में जा रहा, ये नीचे की साइड आ रहा, यानी ये क्या हो जाएगा, अगर ये ऊपर जा रहा, इसका डिस्प्लेसमेंट ऊपर है और ये वर्टिकली फोर्स लग रहा है नीचे की साइड, यानी इसको हम क्या लेंगे, निगेटिव लेना पड़ेगा हमको। अभी मैंने आपको ऊपर बताया ना, जिस दिशा में डिस्प्लेसमेंट उसके अपोजिट, मतलब उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या है, फोर्स, डिस्प्लेसमेंट इधर फोर्स इधर, तो क्या हो जाएगा, निगेटिव। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या लेंगे, इसको निगेटिव लेंगे, और यहाँ पे हमारा ट्वेंटी इंटू सेवन क्या हो जाएगा, माइनस वन फोर्टी जूल, या फिर आप इसको न्यूटन मीटर भी लिख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बस आप इसको ऐसे ही समझ लीजिए, यहाँ पे ऐसा कुछ पूछा नहीं जाएगा आपसे कि मतलब जैसे, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि कोई एक कुली है, अगर वो अपने सिर पे ऐसे सामान लिए रहता है तो हम क्या बोलते हैं। अब जैसे मान लीजिए ये जो है कुली है, इस ये अपने सिर पे जो है सामान लिया है, तो यहाँ पे, यहाँ पर तो ये एक फोर्स लगेगी ऊपर की साइड में, एक नीचे की साइड में, नहीं सॉरी रुक जाइए एक सेकेंड। जैसे मान लीजिए ये क्या है, कुली है, इसके सिर पे क्या है, इसके सिर पे है कोई सा भी सामान, और वो कुली ऐसे आगे की तरफ बढ़ रहा ना, आगे की तरफ में बढ़ रहा, इसके ऊपर सामान यहाँ है, यानी एक फोर्स, फोर्स इसका ऊपर के साइड में लग रहा है, लेकिन एक सेकेंड यहाँ पे ग्रेविटी लगेगी, यानी ये नीचे की साइड में लगेगा, और ये डिस्प्लेस कर रहा है इस साइड में, तो यहाँ पे एंगल क्या हो गया 90 डिग्री, इसलिए यहाँ पे ये क्या हो जाता है, यहाँ पे वर्क डन जीरो हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स अब आप यहाँ पे ये देखिए, अब जैसे मैंने लिखा है व्हाई डू वी पे कुली, मतलब जैसे हम यहाँ पे बोल रहे हैं कि हमने तो वर्क डन यहाँ पे कुली ने कुछ भी नहीं किया, फिर भी हम उसको पैसा देते हैं, उस सामान को ले जाने का पैसा क्यों देते हैं जब उसने वर्क डन किया ही नहीं। ये एक फनी सा वो है। तो देखिए आप कॉन्सेप्ट समझिए, जैसे मान लीजिए ये कुली है, इसने ये सामान ले रखा है, इस दिशा में ये जा रहा, लेकिन यहाँ पे जो कुली है जो ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाएगा वो कितना हो जाएगा, वर्क डन बाई कुली यहाँ से 90 डिग्री, तो ये भी जीरो। अब अगर सामान जो है वो नीचे की साइड में फोर्स लगाएगा एम जी, यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स भी तो लगेगी, तो क्या हो जाएगा एम जी, तो यहाँ पे क्या हो गया वर्क डन बाई ग्रेविटी क्या हो जाएगा जीरो, यानी चाहे work done by coolie work done by gravity दोनों क्या है जीरो है, क्योंकि यहाँ पे क्या है ये 90 डिग्री पे लग रहा है, या फिर ऐसे। अब देखिए लेकिन जैसे मान लीजिए कुली इधर को फोर्स तो लगा रहा है, लेकिन वो ऐसे ऐसे सीढ़ी चढ़ता भी तो जाएगा, यानी ऐसे ऊपर की तरफ में फोर्स भी लगा रहा और ये सीढ़ी ऊपर की तरफ में बढ़ता भी जा रहा, यानी इस तरह से। इसको फ्रेंड्स समझने की कोशिश करिएगा। जैसे ये अगर मान लीजिए कुछ समय बाद ऐसा भी तो आएगा कि वहाँ पे उसको सीढ़ी चढ़ना होगा, तो जब वो सीढ़ी चढ़ेगा तो यहाँ पे फोर्स ऊपर की साइड में ऐसे लगाता जाएगा, तो इसमें फोर्स कहाँ है ऊपर की साइड में, और ये ऊपर की तरफ चढ़ता भी जाएगा, तो यहाँ पे वर्क डन क्या हो जाएगा उसी डायरेक्शन में है ना, जैसे देखिए इसी डायरेक्शन में है, तो क्या हो जाएगा वर्क डन पॉजिटिव। लेकिन मान लीजिए जब कुली सीढ़ी से नीचे उतरेगा तो वर्क डन का ये मतलब कुली के द्वारा वर्क डन ऊपर है, जो फोर्स अप्लाई है, सॉरी वर्क डन नहीं फोर्स, फोर्स जो कुली अप्लाई कर रहा है वो ऊपर की तरफ है, लेकिन जब ये नीचे की तरफ उतर, उतर रहा है यानी डिस्प्लेसमेंट किधर को हो रहा है नीचे की साइड में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वर्क डन निगेटिव। तो फ्रेंड्स आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आया तो कोई नहीं, आप बस इतना देखिए, अगर आपसे क्वेश्चन में ऐसे पूछे कि एक कुली है अपने सिर पे कुछ सामान लिए है, वो मतलब जा रहा है स्टेशन पे, तो आप बस इतना समझिए उसका जो वो जो फोर्स है अप्लाई करता है ऊपर की तरफ में, या फिर ऑब्जेक्ट जो है वो नीचे की साइड में और कुली चलता है आगे की साइड में, तो यहाँ पे 90 डिग्री, यहाँ पे 90 डिग्री, यहाँ पे वर्क डन क्या हो जाता, हो जाता है जीरो।
तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आता हमारा force at an angle with displacement. अब जैसे मैंने आपको क्या बताया, वर्क डन इक्वल टू क्या होता है, यहाँ पे एफ इंटू एस, लेकिन यहाँ पे जो हम एंगल ले रहे हैं तो हो सकता है आपने इसको पढ़ा भी होगा। तो यहाँ पे हम क्या लेते हैं कभी-कभी कॉस थीटा, तो हो सकता है हमसे यहाँ तक न्यूमेरिकल ना पूछा जाए ऐसा कुछ एंगल देके, लेकिन बाई चांस अगर पूछ लिया जाता है तो इसको आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए। देखिए यहाँ पे हमारा जो ये एक्चुअल फार्मूला होता है वो क्या होता है, work done equal to F S cos theta या फिर F D cos theta. D अगर डिस्प्लेसमेंट को डी लेंगे तो एफ डी कॉस थीटा या फिर एफ एस कॉस थीटा। तो अब देखिए ये जो कॉस थीटा होता है यही हमारा होता है एंगल। जैसे मान लीजिए अगर इसी साइड में चलेगा तो एंगल क्या हो गया जीरो, ऊपर की साइड में चलेगा एंगल क्या हो जाएगा 90 डिग्री, नीचे की साइड में चलेगा तो एंगल जो है 180 डिग्री। मैंने ये सब अभी आपको बताया ना positive negative zero work done में। तो अगर मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्ट इस साइड में मूव कर रहा लेकिन उसका जो फोर्स है वो इस डायरेक्शन में लग रहा, अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब तो यहाँ पे उसका मतलब जो थीटा है वो तो ना तो 90 है, ना ही उसका थीटा जीरो है, ना ही थीटा यहाँ पे 180 है, अब तो थीटा कुछ और ही है। थीटा कितना है यहाँ पे 30 है। तो अब हम क्या करेंगे, तो अब हमको क्या करना होगा, ये आपको वैल्यू याद करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे कॉस का ही काम है, तो यहाँ पे मैंने केवल कॉस के बारे में आपको बताया है। तो अगर कॉस जीरो होता है तो वहाँ तो वन हो जाता है, इसीलिए तो हमारा क्या होता है पॉजिटिव वर्क डन होता है। और अगर 180 होता है थीटा तो निगेटिव वर्क डन होता है। लेकिन बाई चांस आपको इस तरह से दे दे तो आप क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करना, एफ की वैल्यू रखना एस की, और यहाँ पे थीटा जो भी देगा, जैसे यहाँ पे देखिए theta equal to thirty degree दिया तो आप क्या करेंगे, 30 दिया है तो यहाँ पे एफ एस, जैसे एफ एस कॉस 30, अब यहाँ पे मान लीजिए एफ जो है 10 है, एस जो है 2 है, कॉस 30 कितना है यहाँ पे three by two, root three by two, ये टू से टू उड़ा देना, कितना आ जाएगा टेन रूट थ्री। इस तरह से हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आपको करना होगा। वैसे हो सकता ना भी पूछे, लेकिन आप पढ़ लीजिए, बाई चांस अगर पूछ ले तो। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा, डिस्प्लेसमेंट इधर, फोर्स इधर, तो यहाँ पे क्या है 90 डिग्री है, इसलिए हमारा डब्ल्यू डी यानी वर्क डन इक्वल टू क्या है F S cos theta, cos theta के स्थान पे कॉस 90 और कॉस 90 का वैल्यू कितना होता है जीरो, इसलिए वर्क डन जीरो। अब यहाँ पे देखिए कॉस थीटा के स्थान पे कॉस जीरो डिग्री, क्योंकि यहाँ पे कोई भी एंगल नहीं है, तो ये हमारा पॉजिटिव वर्क डन। और यहाँ पे अगर ये 180 डिग्री देखिए ऐसे बना रहा तो क्या हो जाएगा निगेटिव। तो इस तरह से इसको आप कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने आपको बता भी दिया छोटा सा ऐसे। जैसे मान लीजिए a person pulls a block on a horizontal surface by applying a force of 70 newton at a angle of 60 degree with horizontal, find work done By this force displacing displacing black through 3.0 metre. अब यहाँ पे यस क्या दे दिया, 3.0 मीटर, और यहाँ पे 70 न्यूटन। अगर आपको ये ना समझ में आए कि क्या दिया है तो आप उसके यूनिट के द्वारा उसको फाइंड करिए। यहाँ पे मीटर था यानी ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, न्यूटन है यानी ये फोर्स है, तो फोर्स कितना है 70 न्यूटन, और यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना है 3 मीटर। ये 70 है सेवन, यहाँ तो सेवन लिया है, सेवन फ्रेंड्स, ये 70 नहीं है। अब यहाँ पे देखिए एंगल कितना दे दिया है 60। अब हमको कॉस सिक्सटी का मान पता हो हाफ होता है, तो क्या हो जाएगा seven into three into cos sixty, यानी seven into three into cos sixty की वैल्यू वन बाई टू। तो यहाँ पे क्या हो गया सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन अपान टू, इस तरह से ये हमारा टेन पॉइंट फाइव जूल, ये हमारा क्या आ जाएगा वर्क डन। तो इस तरह से हमको यहाँ पे निकालना होता है। अब देखिए friends, a porter lift a luggage of fifteen K G, यानी एक कुली है वो फिफ्टीन के जी का क्या लिया है लगेज, यानी सामान लिया है, from the ground and puts is on his head, यानी सामान जो है जमीन पे पड़ा है वो जमीन से उठा के अपने सिर पे रखता है, और कितना ऊपर 1.5 मीटर, मीटर दे दिया ना, यानी ये, ये क्या हो गया हमारा डिस्प्लेसमेंट। तो अब देखिए द ग्राउंड मतलब ग्राउंड से उठाया है, calculate the work done by him, उसके द्वारा हमको वर्क डन ज्ञात करना है, कहाँ पे ऑन लगेज, मतलब वो लगेज पे कितना वर्क डन लगाएगा ये हमको फाइंड करना है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, अब जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है फिफ्टीन के जी, ये, ये हमारा फिफ्टीन के जी का ये सामान यहाँ पड़ा है। अब कुली सामान को उठाएगा और अपने सिर पे ले जाएगा और यहाँ पे वो जो है 1.5 मीटर ऊपर ले जाएगा, यानी यस हमारा यहाँ पे क्या दे दिया 1.5 मीटर। तो अब क्या हो गया, अब देखिए मैंने आपको क्या बताया था, इसीलिए हम ग्रेविटेशन पढ़ते हैं। तो जब ये वस्तु जब जमीन पे पड़ी है, ये ऑब्जेक्ट, ये लगेज, तो क्या होगा यहाँ पे नीचे की तरफ एमजी लग रही होगी, मतलब यहाँ पे एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी लगेगा उस मास पे। तो क्या हो जाएगा F equal to M G, यानी 15 तो हमारा ये जो मास है वो तो दिया है और जी की वैल्यू 10, तो यहाँ पे हमारा फोर्स कितना हो जाएगा 150 न्यूटन। और अगर 150 न्यूटन की फोर्स नीचे लग रही है तो 150 न्यूटन की फोर्स कुली को ऊपर भी लगाना पड़े, लगाना पड़ेगा ताकि ये फोर्स इससे कैंसिल हो जाए, तभी तो ये ऑब्जेक्ट उठ पाएगी। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये जो हमारा फोर्स अप्लाई हो रहा है 150 न्यूटन, क्योंकि नीचे लग रहा, तो इस फोर्स को कैंसिल करने के लिए हमको इतना फोर्स इधर लगाना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे वर्क डन बाई कुली क्या हो जाएगा, एफ अप्लाई इंटू एस यानी हाइट 150, हमारा फोर्स कितना हो गया 150 इंटू वन पॉइंट फाइव। अब वन पॉइंट फाइव का यहाँ से द, यहाँ, यहाँ से इसका जो ये पॉइंट है इसको जब हम उड़ाएंगे तो नीचे हमारा क्या आ जाएगा 10। उसके बाद क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ से जीरो जीरो उड़ा देंगे, फिफ्टीन फिफ्टीन जा टू, टू ट्वेंटी फाइव, इस तरह से हमारा वर्क डन आ जाएगा।
और इस तरह से देखिए, ये तो मैंने आपको समझा ही दिया कि find work done by gravity on the mass of mass man of mass sixty K G. एक मैन है उसका मास कितना है, सिक्सटी के जी का है। While going up, going up ऊपर जा रहा एस्केलेटर पे, तो मैंने आपको क्या बताया, जब एक व्यक्ति ऐसे ऐसे सीढ़ियों पे जा रहा तो उसका जो मतलब वो ऊपर की तरफ में बढ़ रहा ना, ये ऊपर के साइड में जा रहा, तो यहाँ पे जो एम जी लगेगा, एम जी हमेशा इसको ध्यान, ध्यान देना, जो भी ऑब्जेक्ट है उसका नीचे के साइड में ग्रेवि एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी लगता है। तो यहाँ पे हमको फोर्स इक्वल टू क्या लेना पड़ता है, एम जी। तो आप इसको हमेशा ध्यान देना, जो भी ये दिया है सिक्सटी इंटू टेन यानी सिक्स हंड्रेड न्यूटन। तो यहाँ से क्या हो गया फ्रेंड्स, हमारा एफ क्या आ गया, सिक्स हंड्रेड न्यूटन। और उसके बाद यहाँ पे एस यानी डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, अब जैसे देखिए यहाँ पे कितना दिया था, यहाँ पे व्हाइल गोइंग अप, अप जा रहा है, लेकिन ये कुछ भी नहीं दिया कि मतलब यस वस ऐसा दिया नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे देखिए कितना सीढ़ी है, एक दो तीन चार, और एक सीढ़ी एक मीटर की, तो कितना हो गया one two three four, four metre हो गया, यानी यहाँ पे हम फोर ले लेंगे। अब यहाँ पे दे-, जैसे देखिए आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ बताती हूँ, जब भी आपको या तो क्या होगा फोर्स यहाँ पे डायरेक्टली देगा टेन न्यूटन का फोर्स लग रहा, लेकिन अगर आपको यहाँ पे केजी दे दे मतलब मास दे दे, तो आप समझ जाना अगर मास दिया है तो आप एफ कैसे निकालेंगे, एम इंटू जी, क्योंकि यहाँ पे हमेशा gravitation due to acceleration due to gravity लगेगा, तो आप क्या कर देंगे सिक्सटी इंटू टेन यानी सिक्स हंड्रेड न्यूटन, ये आ जाएगा हमारा फोर्स। तो इसको आप फ्रेंड्स ध्यान में रखना। तो देखिए एनर्जी पढ़ने से पहले मैं आपको एक बार हिंदी वाले पे ले चल, ले चलती हूँ और फिर बताती हूँ। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया, मैंने सब कुछ आपको हिंदी में बता ही दिया। किसी, किसी किए गए कार्य पर विचार करने के लिए दो आवश्यकताएं हैं। कुछ वस्तुओं पर बल लगाना पड़ता है, यानी बल लगाना पड़ता है। वस्तु जिस पर बल लगाया गया है उसे अपनी प्रारंभिक स्थिति से विस्थापित करना होता है, यानी वो जहां पर है उसकी स्थिति को चेंज करना पड़ता है। गणितीय रूप से किए गए कार्य को कार्य और विस्थापन के परिमाण यानी प्रोडक्ट के उत्पाद के रूप में परिभाषित किया जाता है, यानी work into, sorry work equal to F into S. तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया। वर्क क्या हमारा किया गया कार्य डब्लू, एफ क्या है लगाया गया बल, और एस क्या है यहाँ पे वस्तु का विस्थापन। तो अब देखिए यहाँ पे बल की एसआई यूनिट न्यूटन है और जो विस्थापन की एसआई यूनिट है वो मीटर है। तो इस प्रकार कार्य की एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर, या फिर इसी को हम जूल बोल देते हैं। वन जूल कार्य की वह मात्रा जब एक न्यूटन बल को एक मीटर, यानी जब हम किसी भी वस्तु ऑब्जेक्ट पे वो एक मीटर डिस्प्लेसमेंट करे और एक न्यूटन की बल लगे तो उसका कार्य कितना होगा, एक जूल। अरे सिंपल है ना, work equal to F into S. अगर एस जो है एक जूल मतलब एक मीटर, एफ क्या है एक न्यूटन, तो वन इंटू वन तो क्या हो जाएगा वन जूल। तो सिंपल है ना यही तो। तो अब देखिए किया गया कार्य सकारात्मक होता है यदि जब बल की दिशा विस्थापन की दिशा के समान हो, यानी इस साइड में जा रहा तो दिशा मतलब बल भी इसी साइड में लगना चाहिए, यानी दोनों का डायरेक्शन सेम होना चाहिए, दोनों की दिशा सेम होनी चाहिए। किया गया कार्य नकारात्मक होता है जब बल की दिशा विस्थापन की दिशा के विपरीत होता है। विस्थापन क्या है? जब भी कोई चीज़ एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाता है तो अगर वो इधर से इधर को जा रहा तो यहाँ पे फोर्स किधर लगेगा? इसके उल्टे डायरेक्शन में, तब ये क्या हो जाएगा? निगेटिव हो जाएगा। तो यही फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पे बताया है। तो अब चलिए अभी ENERGY के बारे में पढ़ते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ। बाकी इसके बाद तो मैंने सारा जो है यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल ही बताया था। तो अब देखिए यहाँ पे ENERGY, तो अब ये ENERGY है क्या? अब जैसे मैंने आपको क्या बताया, वर्क डन, वर्क डन बताया मैंने, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट को हम फोर्स लगाएँ और उस पर फोर्स लग भी जाए, यानी फोर्स लगाएँ और वो डिस्प्लेस कर जाए, अगर डिस्प्लेस नहीं करेगी कोई वर्क डन नहीं, लेकिन अगर फोर्स लगाएँगे तो डिस्प्लेस होगा, यानी वर्क डन होगा। तो फ्रेंड्स हम जो वर्क डन कर रहे हैं उसी के लिए हमको किसकी जरूरत पड़ती है? ENERGY की। यानी वर्क डन को करने के लिए किसकी जरूरत है? ENERGY की। तो, तो ENERGY क्या हो गया? Capability to do work done, यानी वर्क डन को करने के लिए जो हमारी क्षमता है वही क्या है? ENERGY है। जो हमारी कैपेबिलिटी है वर्क डन को करने के लिए वही क्या है? ENERGY है। तो अब यहाँ पे क्या हो गया? Energy required to do work and both are interchangeable and converted. अब क्या हो गया? ENERGY जो है वो काम को करने के लिए, किसी भी कार्य को करने के लिए क्या होती है? रिक्वायर होती है। और जो ENERGY और वर्क डन है वो एक दूसरे से इंटरचेंज भी हो सकते हैं। इंटरचेंजेबल का क्या मतलब है? ENERGY जो है वो वर्क भी हो सकता है, वर्क जो है वो ENERGY भी हो सकती है, यानी दोनों एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं। वर्क ENERGY भी हो सकता है, ENERGY वर्क भी हो सकता है। अब देखिए जो हमारा ENERGY होता है कैसा, कैसा यहाँ पे ये क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है, यानी यहाँ पे कोई भी डायरेक्शन नहीं है। एसआई यूनिट इसकी भी क्या हो गई? जूल। वर्क की भी क्या थी? जूल। इसीलिए ये दोनों क्या होते हैं? इंटरचेंजेबल। अब जैसे हमारा हीट ENERGY होता है उसका भी जो है यूनिट क्या होता है? जूल। तो इस तरह से जो है इसकी सीजीएस यूनिट क्या हो गई? अर्ग। वर्क की भी क्या हो गई? अर्ग। तो इस तरह से इसमें जो ये जो यूनिट इसका सेम है, इसी वजह से ये इंटरचेंजेबल हो सकते हैं। अब देखिए work done can be change in numerous form of energy. जो हमारा वर्क डन होता है can be done, can be change in numerous form of energy, यानी जो हम काम करते हैं वो कई कई ENERGY के रूप में चेंज हो सकता है एंड वाइस वर्सा। और जो हमारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की ENERGY है वो वर्क डन में भी चेंज हो सकती है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब आता है यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी। अब देखिए यहाँ पे कैसे कैसे ये न्यूमरस फॉर्म में एनर्जी चेंज होती है, ये हमको यहाँ पे अब देखना है। तो अब यहाँ पे आता है काइनेटिक एनर्जी। अब यहाँ पे एक वर्ड आ रहा ना, kinin, kinin, kinetic, kinin. Kinin क्या है? ये एक ग्रीक वर्ड है, इसका मीन्स क्या होता है? मोशन, यानी energy possessed by a body by virtue of its state of motion. यानी काइनेटिक एनर्जी किसमें होगा? जो कोई भी ऑब्जेक्ट क्या करेगा? मोशन करेगा। यानी जब भी कोई ऑब्जेक्ट स्टेट ऑफ मोशन में होगा, यानी वो मोशन करेगा, तभी उसमें क्या होगी? काइनेटिक एनर्जी होगी। अगर मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो क्या उसमें काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी? तो बिल्कुल नहीं। यानी यहाँ पे वस्तु का गति में होना, उसका स्टेट ऑफ मोशन में होना जरूरी होता है, तभी वहाँ पे काइनेटिक एनर्जी लगेगी, क्योंकि इसका नाम ही है काइनिन, काइनिन मीन्स मोशन, तो यहाँ पे मोशन जरूरी है। तो यही हो गया हमारा energy possessed by a body virtue of state of motion, यानी यहाँ पे स्टेट ऑफ मोशन का होना जरूरी है। When a body is in motion it has an energy, यानी जब भी वस्तु मोशन में होती है तो उसके पास एक एनर्जी होती है, उसी को हम क्या बोल देते हैं? काइनेटिक एनर्जी। और ये क्या होती है? Derive from Greek word kinin means motion. If a body is at rest it has zero kinetic energy, ये मैंने आपको बता दिया। अब देखिए यहाँ पे हमको काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला है वो फाइंड करना है। तो हमने अब तक क्या पढ़ा? Work done, work done equal to force into displacement, यानी W equal to F into S. अब यहाँ पे हमको पता है फोर्स इक्वल टू क्या होता है फ्रेंड्स? एम ए। क्या होता है? एम ए। तो यहाँ पे क्या हो गया? एम हो गया। अब हमको यहाँ पे पता है ए इक्वल टू क्या होता है? V square minus U square upon A, ये भी हमने पढ़ा था। हमने, हमने यहाँ पे क्या पढ़ा था? ए इक्वल टू क्या होता है? V minus U upon two, यानी जो हमारा फाइनल वेलोसिटी है और इनिशियल वेलोसिटी दोनों का डिफरेंस अपान टू, ये होता है हमारा एसिलरेशन। लेकिन अब यहाँ पे देखिए एफ इक्वल टू क्या हो गया? एम ए। तो यहाँ से देखिए F equal to two A S, अब जैसे ए और एस है, जो मैंने आपको गति के तीन नियम बताए थे उसमें मैंने आपको थर्ड क्या बताया था? Two A S equal to V square minus U square. आप यहाँ से इसको लगाइए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, अगर आप ए एस को इधर ही रोक देंगे तो यहाँ पे V square minus U square upon क्या हो जाएगा? टू। यहाँ से टू किधर आ जाएगा? यहाँ नीचे आ जाएगा। तो वही हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये हमारा न्यूटन का जो थर्ड नियम था, जो सॉरी जो लॉ ऑफ मोशन का थर्ड फॉर्मूला था वो यहाँ पे है हमारा। तो न्यूटन के तीन नियम भी है और फार्मूला भी, इसलिए कंफ्यूजन हो जाता कभी-कभी। तो देखिए जो हमारा गति का तीसरा फार्मूला था वहाँ पे क्या था? Two A S equal to V square minus U square. तो यहाँ से ए एस इक्वल टू क्या हो जाएगा? V square minus U square upon two, two यहाँ आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे ए एस के स्थान पे, यानी एम को यहीं रोक देंगे, ए एस के स्थान पे V square minus U square upon two यहाँ पे इसको रख लेंगे। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, अब इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब ये जो है हमारा, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, V square upon two U square upon two, इस तरह से अलग अलग भी लिख सकते हैं। तो जब हम इसको इस तरह से लिखेंगे फ्रेंड्स, तो एक बार यम की मल्टीप्लाई इसमें होगी, एक बार इसमें होगी, तो क्या हो जाएगा, M V square upon two minus M U square upon two. तो देखिए यहाँ से कौन कौन सा फार्मूला याद करना है ये मैं आपको बताती हूँ। एक तो ये आपको याद करना है क्योंकि कभी-कभी न्यूमेरिकल इससे भी सॉल्व होंगे, तो आप इसको सबसे पहले याद करना, W equal to M V square upon two minus M U square upon two. Let the body be initially at rest U equal to zero. अगर हम इसको मतलब ये मान लेंगे कि बॉडी जो है वो रेस्ट से स्टार्ट हो रही, मैंने आपको मोशन में बताया भी था, तो वहाँ पे हमारी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो। तो अब देखिए जब ये यू जीरो हो जाएगा तो ये पूरा टर्म जो है वो जीरो हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, वो तो यहाँ इस साइड में होगा, अगर यहाँ यू जीरो तो ये सारा जीरो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, W equal to half M V square. अब जैसे यहाँ पे, यहाँ पे ये जो लिखा है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हाफ को इधर ले लीजिए और एम we square इस तरह से भी तो लिख सकते हैं, तो वही हम इसको यहाँ लिख दिए। और अगर जी, जी यू जो है जीरो ले लेंगे तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा ये फॉर्मूला निकल के आ जाएगा के ई इक्वल टू यानी kinetic energy equal to half M V square. तो इसको आप याद रखना। तो यहाँ से दो फॉर्मूले ये हो गए हमारे, एक ये एक ये। अब क्या होगा, अब इसी को हम एम, जैसे इसी को आप जब इस तरह से लिखेंगे, मतलब ये जो टू है इसको हाफ ला के लिख दीजिए, फिर एम we square, फिर यहाँ से हाफ एम you square, तो यहाँ पे यू यहाँ पे वी, तो क्या हो जाएगा डब्ल्यू इक्वल टू यानी वर्क क्या हो जाएगा, kinetic energy final minus kinetic energy initial. तो इसी को क्या, क्या हम बोल देते हैं, जब भी फाइनल में से इनिशियल को माइनस करते हैं इसी को हम क्या बोल देते हैं, चेंज, यानी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ से एक फार्मूला हमारा क्या आ गया, work equal to delta K E यानी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यानी work done equal to change in kinetic energy. तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको कुछ भी नहीं याद रखना, बस आपको ये याद रखना, ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला। मैंने आपको इसलिए बता दिया ताकि आप समझ जाइए कौन सा कहाँ से कैसे कैसे आया है। तो ये हो गया हमारा, ये तीनों फॉर्मूला आपको एकदम याद होना चाहिए। मैं आपको जब फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगा तो आपको फॉर्मूला शीट दे दूंगी, वहाँ से आपको सीरियल वाइज सारे लर्न करने हैं, लेकिन अभी से ही आप इसको जितना मैक्सिमम याद रख सकते हैं उतना ही अच्छा है। अब देखिए यहाँ पे numerical, find the work done required to stop, to stop यानी किसी भी चीज़ को स्टॉप करना है, स्टॉप करना है तो हमारा we equal to क्या हो जाएगा, जीरो, यानी फाइनल में वो जीरो होगा ना। यहाँ ऐसा नहीं कि कोई भी वस्तु शुरू से यानी वो प्रारंभ से स्टार्ट हो रही, इनिशियली स्टार्ट हो रही, तब वो you zero होता है। लेकिन यहाँ पे टू स्टॉप, स्टॉप करना है यानी वो गति में है फिर स्टॉप करना है, यानी we equal to zero. अब बॉडी ऑफ मास टेन के जी, यहाँ पे यम क्या हो गया हमारा, टेन के जी हो गया। Travelling at fifty four kilometre per hour, तो हमारा जो fifty four kilometre per hour है उसमें क्या कर देंगे, fifty four into Five upon eighteen, eighteen three जा फिफ्टी फोर, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो इस तरह से हमारा ये मीटर प्रति सेकंड में चेंज हो जाएगा। अब यहाँ से एम जो है टेन के जी दिया है, यू है हमारा स्पीड, यानी ये किलोमीटर पर आवर है, यानी ये स्पीड ही है, तो यू हो गया हमारा ये। और वी क्या है जीरो, क्योंकि यहाँ पे हमको उसको स्टॉप करना है। तो अब यहाँ पे क्या हो गया friends, work done equal to delta K E. आप इसी से लगाना, देखिए अभी कैसे कितना इजीली सॉल्व होगा। तो यू तो जीरो, यानी ये पूरा टर्म क्या हो गया जीरो। अब यहाँ पे बचा minus half M V square, M U square, तो एम कितना है टेन, यू कितना है फिफ्टीन। तो इस तरह से यहाँ हाफ इंटू टेन इंटू इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा टू टू फाइव। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, जब इसको हम कट करेंगे फाइव, तो इसको जब five into two two five को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one one two five joule हमारा जो है वो आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक और है, अभी देखिए ये वर्क डन जो है ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी से कैसे कितना अच्छे से निकलता है। How much work done is, मतलब how much work is done, कितना कार्य होगा in changing the velocity of body of mass five K G. Mass कितना है हमारा फाइव के जी है, और इसको डिस्प्लेस करना बोल रहा है कि जब चेंज करेंगे इसकी वेलोसिटी को from ten metre per second to fifteen metre per second, यानी फाइव के जी का ये ऑब्जेक्ट तो है, ये फाइव के जी का है, ये भी फाइव के जी का है। अब यहाँ पे क्या है, ये टेन मीटर पर सेकेंड से चल रहा है, ये फिफ्टीन मीटर, यानी पहले तो टेन मीटर था और अब कितना हो गया फिफ्टीन मीटर। तो यहाँ पे हमको बता रहा, हमको वर्क बताना है इसको, इसकी वेलोसिटी को चेंज करने में, यानी कोई वस्तु है, कोई ऑब्जेक्ट है फाइव के जी की है, वो टेन मीटर पर सेकेंड से चल रही है, अब उसकी स्पीड को फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड करना है, यानी उसको चेंज करना है, टेन से फिफ्टीन करना है। तो अब यहाँ पे कितना वर्क डन होगा यही हमसे पूछा जा रहा। तो यहाँ पे क्या हो गया, एम कितना हो गया फाइव के जी, यू कितना हो गया टेन, we कितना हो गया फिफ्टीन। अब यहाँ से देखिए work done equal to change in kinetic energy, तो यहाँ पे क्या हो गया kinetic energy final minus kinetic energy initial. तो फाइनल मैंने बताया था half M V square, kinetic energy initial half M U square. तो यहाँ पे क्या हो गया हाफ इंटू फाइव ब्रैकेट में fifteen square minus ten square. अब यहाँ से हाफ इंटू फाइव इंटू यहाँ पे इसका स्क्वायर कर देंगे, उसके बाद कट कर देंगे, फिर हमारा आ जाएगा three one two point five five joule, joule. तो ये हो गया फ्रेंड्स हमारा न्यूमेरिकल, इस तरह से हमको करना है। तो डरना नहीं फ्रेंड्स, जो जो मैं कराती जा रही हूँ आप करते जाइए। मैं आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और जो भी जो भी है सब कुछ, सब कुछ एकदम पूरा कंप्लीट कराऊंगी, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, बस आपको करते जाना है। अब ये देखिए, ये थोड़ा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ओलंपियाड लेवल का। अब देखिए वैसे तो इतना मुश्किल पूछना नहीं चाहिए, अगर बाई चांस पूछ लेगा तो कम से कम हमारे कॉन्सेप्ट तो बिल्डअप हो जाएंगे। तो चलिए देखिए इसको करते हैं। Find the change in kinetic energy. हमको क्या फाइंड करना है? Change in kinetic energy of an object of mass M, जिसका मास कितना है capital M, travelling at velocity capital V, change its velocity to three V. इसकी जो वेलोसिटी है पहले कैपिटल वी थी, अब कितनी हो गई? थ्री वी हो गई। Also find the percentage change in, यहाँ पे हमको परसेंटेज चेंज भी फाइंड करना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हमको चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, तो यहाँ पे यम थी, फिर वेलोसिटी कितनी थी? वी थी, अभी भी यम है लेकिन वेलोसिटी कितनी हो गई? थ्री वी। तो अब तक इसके पीछे जो न्यूमेरिकल था वहां पे वैल्यू दे दिया था, अब यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं दिया, यहाँ पे वी है थ्री वी, इस तरह से किया है। तो देखिए friends, half M V square हमारी final kinetic energy minus half M V square, sorry sorry final है ना we square, और जो इनिशियल है वो कितनी है? You square है। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वी और फिर थ्री वी, हमको इस, इस हिसाब से लेना पड़ेगा। अब हमको यहाँ पे रट के नहीं चलना कि यू लिखेंगे यू लिखेंगे, मैम ने तो यू बताया, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए यहाँ पे वी है फिर थ्री वी है, तो हमको इसके हिसाब से यहाँ पे वैल्यू पुट करना होगा। तो हमारी जो फाइनल है वो कितनी है? थ्री वी है, यानी हम यहाँ पे थ्री वी ले लेंगे, और यहाँ पे कितनी है? वी है, तो हाफ एम we square. अब देखिए ये थ्री का जो है थ्री वी स्क्वायर का जब हम स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा? नाइन we square. तो ये हो गया हमारा half M nine V square minus half M V square. अब यहाँ से ये जो हमारा ये नाइन है इसको हम आगे लिख लें, उसके बाद half M V square minus half M V square, और हाफ एम we square यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो नाइन माइनस वन। जैसे मैं आपको बताती हूँ, मान लीजिए ये नाइन हो गया, half M V square minus half M V square, ये है हमारा ना। अब आप यहाँ से हाफ एम we square जब कॉमन ले लेंगे तो इसको कॉमन ले लिए इसको, तो ये बाहर आ गया। अब यहाँ कितना बचा? नाइन। जब इसको कॉमन ले लेंगे यहाँ पे कितना बचेगा? माइनस वन। तो ये नाइन में से वन जाएगा, कितना आ जाएगा? एट, एट। तो वह यही हमारा यहाँ पे आया है लास्ट में। यहाँ देखिए ये हमारा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी यही जो है लास्ट में आया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको कि क्या फाइंड करना है, percentage change in kinetic energy. तो मैंने आपको बताया था परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हैं, final minus initial upon initial. तो मैंने आपको बताया भी था कि इसको आप याद कर लीजिए, क्योंकि आपसे जहां भी चेंज पूछेगा, परसेंटेज चेंज पूछेगा, इस तरह से आपको निकालना होगा। तो final minus initial upon initial, तो kinetic energy final minus kinetic energy initial upon kinetic energy initial into hundred. यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो हमारा फाइनल है कितना है, नाइन। देखिए ये हमारा फाइनल आया था nine half M V square minus half M V square upon half M V square, क्योंकि ये हमारा इनिशियल था। अब कितना हो गया फ्रेंड्स, यहाँ से ये ये कट ही गया, ये भी कट गया। अब यहाँ पे जो हमारा ये, अब देखिए आप सोचेंगे ये कैसे कटा, तो यहाँ पे हम इसको यहाँ से हाफ एम we square फिर से कॉमन लेंगे। जब यहाँ पे आप half M V square common लेंगे तो ये इससे कट जाएगा, लेकिन यहाँ क्या बचेगा, नाइन माइनस वन ही बचेगा, तो एट बचेगा, यानी एट इंटू यहाँ पे हंड्रेड भी है तो एट इंटू हंड्रेड इक्वल क्या हो जाएगा, एट हंड्रेड परसेंट। तो फ्रेंड्स इसको आप याद नहीं रखना, इसको आप समझ लेना कि कैसे निकाला जाता है, इसको क्या याद, याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक आता हमारा relative, relation between kinetic energy and momentum. अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे रिलेशन जो है, relation between kinetic energy and momentum, तो क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी हमारा क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। हमारा मोमेंटम मैंने आपको कल बताया था, मोमेंटम क्या होता है, P equal to M V, यानी सम, जो हमारा संवेग होता है, मोमेंटम होता है, उसका फॉर्मूला क्या है, एम वी। तो अब क्या हो जाएगा यहाँ से, जब हम इसको यम से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे यम से डिवाइड भी करना है, मल्टीप्लाई भी करना है। जब मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे आके यम स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड करेंगे अपान यम हो जाएगा। और फिर यहाँ से यम वी का, जैसे यहाँ पे देखिए अगर यम स्क्वायर we square है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यम वी स्क्वायर, इस तरह से भी तो लिख सकते हैं, तो वही यहाँ पे किया गया है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एम we square upon M. अब यहाँ से अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ देखिए काइनेटिक एनर्जी इक्वल क्या हो गया, half M square V square upon M, जो हमने यहाँ पे किया, तो यहाँ से हाफ कर दिया, और जो यम वी स्क्वायर है, M V M, M square V square है ना, तो इसको हम क्या लिख देंगे, पी स्क्वायर। अब यहाँ से पी स्क्वायर, यहाँ यम है, ये, ये हो गया। अब यहाँ से लाके इसको हम यहाँ पे पुट करेंगे तो यहाँ से क्या हो गया, ये तो हमारा kinetic energy P square upon two M आ ही गया, लेकिन यहाँ से क्या हो गया, kinetic energy equal to half M V square upon M. अब यहाँ से पी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू एम ई, कितना हो गया, टू एम ई। ये जो हमारा यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी था उसी को हम यहाँ पे क्या पुट कर देंगे, ई, क्या पुट कर देंगे, ई। यही तो मैंने बोला था, चाहे आप काइनेटिक एनर्जी लिखिए या फिर ई लिखिए। तो देखिए यहाँ पे आपको, आपको यहाँ से कुछ भी नहीं याद रखना, ना ये याद रखना ना ही ये याद रखना, आपको बस लास्ट में ये रिजल्ट याद रखना है, क्योंकि फार्मूला हमारा जो हमारा क्वेश्चन होगा इसी से सॉल्व होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये याद रखना है और फिर ये याद रखना है। तो आप याद रखना जो इन दोनों में काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में जो रिलेशन होता है, या तो होगा kinetic energy equal to P square upon two M, या फिर जो हमारा यहाँ पे momentum equal to under root two M E, इसको आप याद रखना, यानी टू एम काइनेटिक एनर्जी है ये, ई फॉर काइनेटिक एनर्जी। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपसे पूछता है ratio of momentum to velocity, यानी मोमेंटम और वेलोसिटी का रेशियो, तो momentum equal to M V, और यहाँ पे रेशियो पूछा यानी वी, वी वी कट गया, ये क्या हो जाएगा एम, तो यही यहाँ पे है।
अब देखिए यहाँ पे आता है पोटेंशियल ENERGY। अब यहाँ पे ये पोटेंशियल ENERGY है क्या, देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हमको क्या पढ़ना, पोटेंशियल ENERGY। तो देखिए energy possessed by a body by virtue of its position और ओरिएंटेशन। अब तक हमने क्या पढ़ा, काइनेटिक ENERGY। तो वहाँ पे हमने क्या देखा, energy possessed by a body by virtue of its motion, यानी स्टेट ऑफ मोशन। वहाँ पे उसके मोशन की वजह से उसमें कौन सी ENERGY थी, इसके बेसिस पे हमने क्या नाम दिया उसका, काइनेटिक ENERGY। अब यहाँ पे है हमारा energy possessed by body by virtue of its position, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन क्या है या फिर उसका ओरिएंटेशन क्या है, इस बेस पे होता है हमारा पोटेंशियल ENERGY। अब देखिए ये तो एक हो सकता है बाय पोजीशन यानी सर्टेन पोजीशन, एक है हमारा बाय ओरिएंटेशन यानी कैपेबल ऑफ स्टोरिंग और होल्डिंग ENERGY। अब देखिए यहाँ पे बाय पोजीशन का क्या मतलब, बाय पोजीशन का क्या मतलब, जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है और फिर मैंने क्या किया, इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे हाइट पे ले गई, क्या किया, इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे लाया। तो जैसे मान लीजिए मैंने, ये हमारा ग्राउंड है, तो अगर आप इसको यहाँ से ऐसे छोड़ देंगे, ये नीचे आएगा तो क्या होगा, ये कम टूटेगा फूटेगा, लेकिन अगर ये यहाँ से नीचे आएगा तो ज़्यादा फूटेगा। जैसे मान लीजिए अगर आप, हम्म, चलिए आपका एग्जाम्पल नहीं लेते, जैसे मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, आप उसको, जैसे मान लीजिए आप अपने मोबाइल को छोड़िए, अपने बेड पे छोड़िए, तो उ-, उस पर उतना कुछ भी नहीं होगा, मतलब हो सकता है उस पर कुछ भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब आप अपने मोबाइल को जो है थोड़ा ऊपर उठा के उसको ग्राउंड पे छोड़ दीजिए, फिर क्या होगा, मोबाइल टूट फूट जाएगा। तो वही फ्रेंड्स, यानी ये बाई पोजीशन, कोई भी ऑब्जेक्ट कहाँ पे है उसकी पोजीशन, जैसे यहाँ है फिर इसको यहाँ ले गए, इसके हाइट पे ये डिपेंड कर रहा, यानी जो हमारी पोटेंशियल ENERGY होती है ये हाइट पे डिपेंड करती है। क्या करती है, हाइट पे। अब हाइट पे कैसे, पहले वो यहाँ थी फिर यहाँ थी, यानी उसकी पोजीशन पहले यहाँ थी फिर यहाँ हो गई, यानी या तो एक तो इसकी हाइट भी बढ़ गई, एक तो पोजीशन चेंज हो गई। वही हम यहाँ पे बोल रहे हैं कि पोजीशन, सर्टेन पोजीशन, कोई चीज़ यहाँ है फिर यहाँ है, उसका पोजीशन के हिसाब से हम उस पर क्या बोलते हैं कि वो उसमें पोटेंशियल ENERGY है कि नहीं है। जैसे हम मान लीजिए कोई भी वस्तु हमारे धरती पे ही रखी, धरती पे ग्राउंड लेवल पे, तो हम क्या बोलते हैं यहाँ पे कोई भी पोटेंशियल ENERGY नहीं है। क्या है, पोटेंशियल ENERGY नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हाइट नहीं है, जबकि पोटेंशियल ENERGY जो है वो हाइट पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पे हमारा सेकेंड पॉइंट है बाई ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन का क्या मतलब हो गया, जैसे हर एक ऑब्जेक्ट में वो कैपेबिलिटी नहीं होती कि वो कुछ स्टोर कर सके, वो ENERGY को स्टोर कर सके, ऐसे हर एक ऑब्जेक्ट में ऐसा पावर नहीं होता। लेकिन जिन ऑब्जेक्ट में ऐसा पावर होता है उन्हीं को हम क्या बोल देते हैं कि उनमें पोटेंशियल ENERGY है। यानी ऐसे ऑब्जेक्ट जिनमें ENERGY को स्टोर करने की कैपेबिलिटी होती है उसको हम क्या बोल देते हैं, पोटेंशियल ENERGY है उसमें। अब देखिए we We consider ground to be at zero level. यहाँ पे देखिए लिखा है वी कंसीडर, हम ऐसा मानते हैं, जरूरी नहीं कि ऐसा हो, लेकिन हम ऐसा मानते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो धरती पे रखी गई है तो क्या है, उसकी पोटेंशियल ENERGY क्या है, जीरो है, क्योंकि हम ग्राउंड को क्या मानते हैं, जीरो लेवल पे मानते हैं। तो यहाँ पे इसकी पोटेंशियल ENERGY क्या हो जाएगी, जीरो, यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट धरती पे ही पड़ी है उसकी पोटेंशियल ENERGY क्या है, जीरो। अब देखिए यहाँ पे है it is dependent independent of path. अब इसका क्या मतलब, जैसे मान लीजिए ये हमारा ग्राउंड था, अब हमने ऑब्जेक्ट को, ये हमारा जो ऑब्जेक्ट है, ये जो ऑब्जेक्ट है हमारा, इसमें हम क्या कर रहे हैं, इस ऑब्जेक्ट को मान लीजिए हम यहाँ ऊपर लेके गए, यहाँ लेके आए, लेकिन अब जरूरी नहीं कि हम ऐसे लेके जाएं। मान लीजिए हम इसको ऐसे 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 यहाँ अब लाके यहाँ पे रखें, या फिर इसको ऐसे करके अब यहाँ पे लाके रखें, इसको किसी भी तरह से लेके जाएं, कुछ भी, ये उस पे पाथ पे डिपेंड नहीं करता। ये डिपेंड किस पे करता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट पहले कहाँ थी और अब कहाँ है, यानी उसकी इनिशियल पोजीशन क्या थी, फाइनल पोजीशन क्या है। इसीलिए तो हम बोलते हैं सर्टेन पोजीशन, ये केवल पोजीशन पे डिपेंड करती है। अब इसको आप यहाँ, इस वस्तु को यहाँ पे कैसे लाए हो, कहाँ कहाँ से घूम के लेके आए हो, कैसे ले, ले आए हो, इस पे कोई भी ये, ये इस पाथ पे इंडिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट होता है, ये इस पर निर्भर नहीं करता। तो आ क्या मतलब अब आपको समझ में आ गया होगा, यानी ये किस पे मैटर करता है कि कोई ऑब्जेक्ट पहले कहाँ थी अब कहाँ है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका एक्सप्रेशन यहाँ मैं डिराइव नहीं करूँगी, आप बस डायरेक्टली देखिए, आपको यही इतना याद करना है। पीई यानी potential energy equal to M G H, और काइनेटिक ENERGY इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, हाफ एम वी स्क्वायर। तो इस तरह से इसको आप याद रखना। और potential energy P equal to half, sorry potential energy equal to M G H. तो हमारा जो काइनेटिक ENERGY होता है, जो हमारा काइनेटिक ENERGY होता है वो क्या करता है, वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन जो हमारा पोटेंशियल ENERGY होता है वो हाइट पे डिपेंड करता है। तो आप इन दोनों में डिफरेंस याद रखना, काइनेटिक ENERGY यानी उसमें कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी और पोटेंशियल ENERGY यानी यहाँ पे हाइट होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पोटेंशियल ENERGY होगी कहाँ कहाँ पे। When an archer pulls the string then potential energy stored in bow. जैसे, जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जो है, जो है वो धनुष का जो ये मतलब यहाँ से तीर ऐसे लगाते हैं, तो इस तरह से जब भी वो क्या करेगा, इस धनुष पे बाण को चढ़ाएगा, यानी जो उसका प्रत्यंचा ऐसा कुछ बोलते हैं, जब उसको खींचता है, जब उस प्रत-, ये जो डोरी होती है इसको जब ऐसे खींचता है, यानी इस तरह से हो जाता है, फिर वो छोड़ता है, यानी यहाँ पे क्या होता है तब पोटेंशियल ENERGY होता है। क्या होता है, potential energy. An inflated balloon store of potential energy, यानी जो हम बलून में प-, जो, जो इन्फ्लेट करते हैं उसको जब उसमें हवा भरते हैं उसमें भी क्या होता है, पोटेंशियल ENERGY।
अनकम्प्रेस्ड और elongated spring has potential energy store in it, यानी जो हमारा स्प्रिंग होता है, ऐसे ऐसे जो हमारी स्प्रिंग होती है, तो फ्रेंड्स इसको आपने नोटिस भी किया होगा, जब आप इसको ऐसे खींचते हैं फिर छोड़ देते हैं, तो जैसे जब आप उसको खींचते हैं वो अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाती है। जैसे मान लीजिए इसको आप ऐसे खींच देंगे तो जब छोड़ेंगे ये फिर से इसी स्टेज में आ जाएगी, यानी इसमें क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी जो है वो स्टोर हो जाती है। तो ये तो आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे न्यूमेरिकल, ये तो न्यूमेरिकल हमारा जो है वर्क डन से रिलेटेड है। तो work done by all forces acting on a book and also find the net work done, यानी यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक जो है बुक है वो किसी भी, सॉरी एक ब्लॉक है, एक कोई ब्लॉक है, ब्लॉक मीन्स एक टुकड़ा सा मान लीजिए, वो रखा गया है, तो उसमें हम, हमको नेट वर्क डन फाइंड करना है। ऑल फोर्सेस, तो देखिए ऑल फोर्सेस मतलब यहाँ पे एमजी भी लग रहा होगा, यहाँ ये डिस्प्लेस भी कर रही होगी, फोर्स भी लग रहा है, तो यही हमको यहाँ पे फाइंड करना है। तो देखिए ये हमारा जो है ये हमको क्वेश्चन में ही दिया है, यहाँ हमने यहाँ पे कुछ भी अपने आप से नहीं लिया है। यहाँ पे हमको ये दिखाया गया कि यहाँ पे फोर्स ट्वेंटी न्यूटन है, जो है डिस्प्लेसमेंट टेन मीटर का हो रहा, फोर्स जो है इधर फाइव न्यूटन का है और यहाँ पे एम जी लगेगी नीचे। तो देखिए वर्क डन सॉरी डिस्प्लेस इस डायरेक्शन में हो रहा, नीचे लग रही फोर्स, तो यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का एंगल, लेकिन यानी यहाँ पे क्या हो गया वर्क डन जीरो। अभी अगर इधर देखिए तो यहाँ पे दोनों एक साइड हैं तो एफ एस यानी twenty into ten two hundred joule, और इधर देखिए तो डिस्प्लेसमेंट इधर, वर्क डन इधर, सॉरी फोर्स इधर, तो यहाँ पे क्या हो गया माइनस, माइनस यानी विपरीत दिशा में लग रहा, तो माइनस फाइव प्लस टेन तो माइनस फिफ्टी जूल हो गया। अब net work done, net work done means क्या होता है, जितनी भी फोर्सेस है सबको ऐड कर दो, तो डब्ल्यू डी वन ये जो हमारा है ये, ये क्या हो गया माइनस फिफ्टी, ये हो गया हमारा दो हंड्रेड जूल, ये हो गया हमारा जीरो, तो सबको ऐड कर देंगे क्या आ जाएगा डेढ़ सौ जूल। ये हमारा वर्क डन नेट मतलब नेट वर्क डन हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आता है हमारा law of conservation of energy. ये law of conservation of energy क्या होता है, यानी जैसे मैंने आपको बताया भी था केमिस्ट्री में कि जो हमारा एनर्जी है ना हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना ही उसको क्रिएट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ना ही इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं और ना ही उसको क्या कर सकते हैं क्रिएट कर सकते हैं। ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना क्रिएट कर सकते हैं, बस उसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं कि केवल उसके फॉर्म को चेंज कर सकते हैं। इसी को हम क्या बोल देते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, यानी energy neither be created nor be destroyed, energy divided in many form, total energy universe is constant, यानी जो हमारे यूनिवर्स में जो भी एनर्जी है सब कुछ क्या है कांस्टेंट है। अब जैसे ये कभी-कभी पूछ लेते हैं, ये तो मैक्सिमम सीटेड में पूछ लेते हैं, बैटरी हो गया हमारा, वो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज करता है। इलेक्ट्रिक मोटर क्या है, इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है। डायनेमो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में, लाउड स्पीकर इलेक्ट्रिक एनर्जी को साउंड एनर्जी में और सोलर कुकर सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज करता है। तो इस तरह से जो है एनर्जी केवल चेंज हो सकती है, लेकिन वो डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती या फिर क्रिएट नहीं की जा सकती है। तो फ्रेंड्स ये आप यहाँ से याद रखना। देखिए ये, ये तो एक वेरिफिकेशन है, इसको आपको नहीं पढ़ना। देखिए अब आता है यहाँ पे हमारा पावर, तो ठीक है हमारा खत्म होने वाला है, तो इसको हम कंप्लीट करके ही छोड़ेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे वर्क डन पढ़ा। वर्क डन को करने के लिए हमको किसकी रिक्वायरमेंट है, एनर्जी की। तो अब देखिए यहाँ पे आता हमारा पावर, पावर शक्ति, शक्ति यानी क्या है ये पावर क्या है, शक्ति क्या है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, रेट ऑफ डूइंग वर्क और rate of transfer of energy, यानी जो भी हमारा वर्क डन हो रहा है, जो भी हम वहाँ पे एनर्जी लगा रहे हैं, तो यानी इसको हम सिंपल भाषा में क्या कह सकते हैं कि किसी भी काम को कितनी जल्दी किया जा रहा है। अब यहाँ पे ये नहीं है हमको कि वर्क डन करना है बस, चाहे जब तक करो, चाहे एक दिन लगा दो उसी में, दो दिन लगा दो, ऐसा नहीं है। पावर क्या है, अब जैसे वर्क हमने क्या पढ़ा, वर्क डन, वर्क डन को करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, लेकिन अब यहाँ पे वर्क डन भी करेंगे, एनर्जी भी लगाएँगे, लेकिन, लेकिन अब यहाँ पे हमको पावर देखना है। तो पावर क्या है, किसी भी काम को कितनी जल्दी किया जा रहा, मैंने इसको सिंपली लिख दिया, किसी भी काम को कितनी जल्दी किया जा रहा उसी को हम क्या बोल देंगे, पावर बोल देंगे। अब पावर क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी, इसकी एसआई यूनिट वाट होती है, किलो वाट होती है, मेगावाट वाट होती है, हॉर्स पावर भी होती है। तो इसमें से आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आप सारा ही याद रखना, हॉर्स पावर याद रखना, वाट, ये दोनों पक्का याद रखना। और ये हॉर्स पावर जो होती है, one horse power equal to seven four six watt होती है, तो इसको भी आप याद रखना फ्रेंड्स। अब देखिए पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, power equal to work done upon T, यानी टी मीन्स क्या हो गया, रेट ऑफ ट्रांसफर, यानी रेट कि कोई भी काम कितनी जल्दी हो रहा है, तो वर्क डन अपान टाइम यानी डब्ल्यू अपान टी, या फिर यहाँ पे हम बोल देते हैं power equal to change in energy upon time यानी ई अपान टी। तो आप ये दोनों याद रखना, या तो डब्ल्यू अपान टी या फिर ई अपान टी, इसका यूनिट वाट। अब देखिए यहाँ पे मैंने जो आपको बोला किसी भी काम को कितना जल्दी किया जा रहा, तो दे-, देखिए यहाँ पे एक चिंकी है सिक्सटी के जी की, एक पिंकी है फोर्टी के जी की। Climb up wall of height, एक जो है वॉल है, एक दीवार है, उस पे दोनों चढ़ रही हैं twenty metre in twenty second and ten second. Chinki जो है वो ट्वेंटी मीटर जो है चढ़ रही है ट्वेंटी सेकेंड में, और जो पिंकी है वो ट्वेंटी मीटर चढ़ रही है टेन सेकेंड में। चिंकी दीवार की लंबाई उतनी ही है, कितनी है, ट्वेंटी मीटर की ये दीवार है। चिंकी क्या कर रही है, ट्वेंटी सेकेंड में चढ़ रही है, लेकिन पिंकी क्या कर रही है, टेन सेकेंड में चढ़ रही है। तो बोला हु इज मोर पावरफुल, कौन ज़्यादा पावरफुल है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया, जो जो काम को जल्दी कर लेगा वो हमारा ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो ये बीस सेकेंड में बीस मीटर की दीवार को ये बीस सेकेंड लगा रही चढ़ने में, जबकि जो हमारी पिंकी है वो इस बीस मीटर की दीवार को केवल दस सेकंड में चढ़ जा रही है। तो ज़्यादा पावरफुल कौन हुआ, काम को जल्दी कौन किया, ये दस ही सेकंड में, ये बीस सेकंड में, तो ये जल्दी की ना, यानी हमारी जो, जो हमारी पिंकी है वो ज़्यादा पावरफुल है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, ये तो उसका वेरिफिकेशन है, तो आपको इसको नहीं याद रखना, आप बस डायरेक्टली देखिए जो काम को जल्दी कर लिया वो, वो क्या हो गया, ज़्यादा पावरफुल। या फिर आप इसको निकाल भी सकते हैं। तो मैंने आपको ये एमजी का कॉन्सेप्ट, ये न्यूटन, ये सब बता ही दिया, निकाल लीजिएगा। अच्छा चलिए बता देती हूँ या फिर रहने देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आता है हमारा कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये जो है अभी जो एनवीएस का पेपर हुआ था वहाँ पे ये पूछा गया था। यहाँ पे पता फ्रेंड्स कैसे पूछा था, एनर्जी की यूनिट क्या है। मैंने आपको प्रीवियस ईयर जो है एनवीएस का टेलीग्राम पे शेयर कर दिया है, तो आप एक बार उसके क्वेश्चन से गो थ्रू हो जाइए। देखिए वहाँ पे मैंने आपको जो जो चैप्टर करा दिए काफ़ी क्वेश्चन आपको वहाँ मिलेंगे एनवीएस में। तो मैंने फ्रेंड्स आपको जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के हैं। जो हमारी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर होती हैं उसमें कैसे क्वेश्चन होते हैं, हॉट क्वेश्चन होते हैं, यानी हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन। तो उसका जो लेवल होता है अच्छा होता है, यानी होता हमारा एनसीईआरटी बेस्ड, लेकिन वहाँ पे कॉन्सेप्चुअल न्यूमेरिकल्स होते हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं जो कि हमारी थिंकिंग को बढ़ाते हैं। तो इसलिए एनसीईआरटी एग्जाम्पलर मैंने आपको हर एक वीडियो को लास्ट में किसी में ट्वेंटी क्वेश्चन, किसी में ट्वेंटी फाइव, थर्टी क्वेश्चन तक कराए हैं। और मैंने आपको अलग से जो प्लेलिस्ट में है हमारा प्रैक्टिस सेशन, वहाँ पर भी मैंने काफ़ी क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से ही लिए हैं, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के लिए हैं। तो फ्रेंड्स आप देखिएगा, आप ये एग्जाम में एक एक क्वेश्चन जो है यहीं से ज़्यादातर मिल जाएंगे, तो आपको चिंता करने की बात नहीं है। आप बस जितना मैं करा रही हूँ करते जाइए, करते जाइए। आप जो है लेक्चर को अच्छे से देखिए, उसको बार बार रिवाइज करिए। इसलिए मैं आपको पीडीएफ भी दे देती हूँ, जो भी नोट्स होता है, क्वेश्चन भी इतने सारे करा रही हूँ, तो आप बस करते जाइए, कोई भी टेंशन मत लीजिए, बेफिक्र रहिए। जो हमारी सिक्स सेवन एट की एनसीईआरटी है, तो फ्रेंड्स उसको मैं जो है क्वेश्चन के थ्रू ही करा दूंगी सारा, जो भी उसका एग्जाम्पलर है एनसीईआरटी का उसको मैं डायरेक्टली करवा दूंगी। तो आप वहाँ से बस क्वेश्चन कर लेना, अगर वहाँ से क्वेश्चन आएगा तो वहाँ से भेट जाएगा आराम से। तो आप टेंशन मत लीजिए, बस करते जाइए। आप यहाँ पे ये मत सोचिए ये हैंड रिटन नोट्स है, ये नोट्स जो है मेरे ये बेस्ट हैं, बस यहाँ पे मैं इसको टाइप वगैरह करने में अभी बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं आपको डायरेक्टली इसी से पढ़ा रही हूँ।
तो देखिए हमारा जो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी है, one kilo watt hour, one kilo watt hour equal to क्या होता है हमारा वन यूनिट। आप इसको याद रखना, जैसे जो हमारे घरों में जो बिजली होती है, जब उसका मतलब मीटर जब आते हैं चेक करते हैं तो क्या बोलते हैं, इतनी यूनिट की बिजली जो है वो खर्च हुई है, इतना रुपया, मतलब इस तरह से बोलते हैं। तो क्या हो गया, one kilo watt hour equal to one kilo watt, sorry one unit, one kilo watt hour equal to one unit, इसको आप याद रखना। अब देखिए जो हमारा पावर होता है, पावर इक्वल टू क्या होता है, वर्क डन अपॉन टाइम या फिर change in energy upon time. तो देखिए यहाँ से हम क्या, क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये जो हमारी एनर्जी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, energy equal to P into T, ऐसे कर देंगे। पावर की यूनिट वाट हो गई, टाइम की यूनिट सेकेंड हो गई, तो वाट को किलो वाट में, सेकेंड को आवर में, तो क्या हो गया यहाँ से किलो वाट आवर, ये हो गई हमारी कमर्शियल यूनिट हो गई एनर्जी की। अब इसको कमर्शियल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे घरों वगैरह में यूज होता है, इसे मतलब जो हमारा बिजली का बिल आता है ये सब, तो इसीलिए इसको कमर्शियल बोल देते हैं। तो देखिए जो हमारा one kilo watt hour equal to कितना होता है, three point six into ten की पावर सिक्स वाट सेकेंड, कितना हो जाएगा, जैसे किलो वाट है तो वाट हो गया और सेकेंड, यानी जब भी किलो वाट आवर को वाट सेकेंड में चेंज करना होगा, जूल में चेंज करना होगा, तो क्या करेंगे, three point six into ten की पावर सिक्स से हमको वहां पे मल्टीप्लाई करना होगा। वन किलो वाट इक्वल टू कितना हो जाएगा, three six double zero joule, तो इसको भी आप याद रखना। अब यहाँ से देखिए एनर्जी की यूनिट क्या क्या हो गई, जूल हो गई, एसआई यूनिट, सीजीएस यूनिट मैंने आपको बता दिया, अर्ग हो गई, कमर्शियल यूनिट क्या हो गई, किलो वाट आवर। तो वहाँ पे आपको, आप एनवीएस का क्वेश्चन देख लीजिएगा, वहाँ को आपसे एक ऑप्शन में जूल दिया था, एक में अर्ग सेकेंड, एक में किलो वाट आवर, एक में कुछ और दिया था, फिर वहाँ पे जो है मतलब A B only, A B C ऐसे करके जो है आपसे वहाँ पे पूछा गया है, तो आप उसको देख सकते हैं टेलीग्राम से। अब देखिए यहाँ पे question, a set of four bulb, मतलब चार लाइट हैं, फोर बल्ब हैं, आप पावर रेटिंग, उनकी पावर कितनी है, forty watt, each are being run for ten hour, जो जितनी भी हैं वो कितना चलती हैं, दस घंटे चलती हैं, ईच डे प्रत्येक दिन, in the month of September. अब सितंबर मंथ लिख दिया, यानी आपको यहाँ पे समझ जाना चाहिए कि थर्टी डेज की बात कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, टोटल पावर एक्सपेंडेड हमको बताना है कितनी भी वहां पे पावर खर्च हुई है, टोटल एनर्जी कंजम्पशन बताना है कितनी वहां पे एनर्जी खर्च हुई है, और total cost of electricity bill, उसका हमको इलेक्ट्रिसिटी बिल भी बताना है, अगर उसका रेट कितना है, थ्री मतलब तीन रुपए पर यूनिट है, तो एक बल्ब जो है उसकी, उसका रेटिंग क्या है, पावर रेटिंग फोर्टी वाट है, तो फोर बल्ब की कितनी हो जाएगी, फोर इंटू फोर्टी यानी वन सिक्सटी वाट। तो ये तो आ गया हमारा टोटल पावर एक्सपेंडेड। देखिए सेकंड क्या है हमको यहाँ पे एनर्जी कंजम्पशन यानी E equal to P into T, तो consumption of one day तो अगर आप वन डे यानी एक दिन का निकालोगे तो कितना हो जाएगा, one sixty into ten upon thousand. तो यहाँ पे थाउजेंड से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमको इसको किलो वाट आवर में चेंज करना पड़ेगा, जबकि यहाँ पे कितना दिया है, टेन आवर दिया है। कितना दिया है, टेन आवर। तो यहाँ पे हमारा ये जो हमारा वर्क मतलब यहाँ पे जो पावर तो आ ही गया है, तो पावर वन सिक्सटी हो गया। जो यहाँ पे टाइम दिया वो टेन आवर, लेकिन हमको हमको तो एक दिन का चाहिए, तो ten upon thousand one point six kilo watt hour हो गया। कंजम्पशन ऑफ होल मंथ यानी पूरे मंथ में कितना खर्च होगा, तो यहाँ पे सितंबर मंथ है यानी थर्टी डेज, तो thirty into one point six upon ten, यहाँ से दशमलव उड़ेगा तो क्या आ जाएगा, यहाँ से कट पिट करेंगे तो फोर्टी एट किलो वाट आवर या फिर फोर्टी एट यूनिट बोल देंगे इसी को हम। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे cost of one unit R S three, तो cost of forty eight unit क्या हो जाएगा, फोर्टी एट इंटू थ्री यानी वन फोर फोर, यहाँ से हमारा आ जाएगा वहाँ पे उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल। अब देखिए यहाँ पे या तो find energy in kilowatt hour consumed in ten hour by four device of power five hundred W each, यानी एक डिवाइस की जो पावर है वो कितनी है फाइव हंड्रेड वाट, फोर डिवाइस की कितनी जो five five hundred into four कितना हो जाएगा, यहाँ पे टू थाउजेंड वाट आएगा, लेकिन हमको किलो वाट में चाहिए तो वन थाउजेंड से यहाँ पे डिवाइड कर देंगे तो टू किलो वाट आ जाएगा। अब यहाँ से हमको क्या निकालना है, फाइंड ENERGY, ENERGY तो यहाँ पे पावर इंटू टाइम, तो टू किलो वाट आ गया हमारा पावर, टाइम कितना है टेन आवर, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी किलो वाट आवर, और यहाँ पे ट्वेंटी यूनिट, ये कितना हो जाएगा हमारा किलो वाट आवर, एक kilo watt hour equal to one unit, तो twenty kilo watt hour equal to twenty unit, या, या तो इसको यूनिट बोलिए या फिर किलो वाट आवर, दोनों सेम है। अब यहाँ पे देखिए एक और क्वेश्चन भी है, तो ये भी फ्रेंड्स आप इसको ऐसे यहाँ पे वो बस चेंज करने के लिए पूछा है, तो इसको भी आप इजीली कर सकते हैं। तो अब देखिए ये मैंने आपको कार्य बता दिया था पढ़ के, और देखिए ऊर्जा, तो देखिए किसी भी तरह के कार्य को करने के लिए ऊर्जा की ज़रूरत होती है। ऐसी वस्तु जिसमें ऊर्जा होती है दबाव को बढ़ा सकती है, इससे कार्य को किया जा सकता है। इस प्रकार ऊर्जा को कार्य करने की क्षमता के रूप में क्या हम बोल सकते हैं, परिभाषित किया जाता है। यानी ऊर्जा को, ऊर्जा क्या है, ऊर्जा कार्य करने की क्षमता है, इस तरह से आप बोल सकते हैं। इसकी एसआई यूनिट जूल होती है, एक किलो जूल इक्वल टू एक हज़ार जूल के बराबर होता है। पृथ्वी पर ऊर्जा विभिन्न रूपों में पाई जाती है। सूर्य ऊर्जा का प्रत्यक्ष स्रोत होता है। कुछ संसाधनों का उपयोग इनसे ऊर्जा निकालने के लिए किया जाता है, जैसे जलीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये सब हो गए। ऊर्जा के कुछ प्रकार जैसे गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा जिसको हम काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, पोटेंशियल एनर्जी, ऊष्मीय ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा आदि हैं। गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा का योग यांत्रिक ऊर्जा के रूप में जाना जाता है। अब अगर मैं यहाँ पे आपको बता दूं, जो हमारा मैकेनिकल एनर्जी होता है यानी एम ई होता है, वो क्या होता है, के ई यानी kinetic energy into potential energy. तो फ्रेंड्स आप इसको भी याद रखना।
और देखिए यहाँ पे ऊर्जा के प्रकार, गतिज ऊर्जा जो कि मैंने आपको बता ही दिया। देखिए किसी वस्तु द्वारा उसकी गति के आधार पर प्राप्त ऊर्जा गतिज ऊर्जा, इसका मतलब है कि किसी भी गतिशील वस्तु में गतिज ऊर्जा होती है, वस्तु के वेग पर निर्भर करती है। तो हमारा गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या हो जाएगा, half M V square. V क्या है, वेग है, यानी उसके वेग पर निर्भर होती है। इसका मतलब है कि अधिक वेग पर अधिक गतिज ऊर्जा होगी, कम वेग पर कम गतिज ऊर्जा होगी। किसी निश्चित वेग से गतिमान वस्तु की गतिज ऊर्जा उस वेग को प्राप्त करने के लिए उस पर किए गए कार्य के बराबर होती है। किसी वस्तु पर किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। तो अब देखिए यहाँ पे जो है फ्रेंड्स हमने जो फार्मूला डिराइव करा था वो हमारा आ गया था। अब देखिए मैंने आपको ये भी बताया था अभी जो स्थितिज ऊर्जा जो है, यानी किसी वस्तु द्वारा अपनी स्थिति, आकार या आकार के आधार पर धारण की जाने वाली ऊर्जा। तो जब हम इस तरह से इसके प्रत्यंचा को ऐसे खींचते हैं तो यहाँ पे क्या होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है। किसी निश्चित ऊंचाई पर किसी वस्तु की गुरुत्वाकर्षण स्थितिज ऊर्जा को गुरुत्वाकर्षण के खिलाफ जमीनी स्तर से ऊंचाई तक उठाने के लिए किए गए कार्य, जो मैंने आपको बताया था कोई वस्तु यहाँ है फिर इसको उठा के यहाँ कर दो, तो वहाँ पर भी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी। तो इसीलिए जो हमारा पोटेंशियल एनर्जी वो क्या हो जाता है, एम जी एच, यानी वहाँ मास है, ग्रेविटी है और एच यानी ऊंचाई भी है। और यांत्रिक ऊर्जा क्या हो जाता है हमारा, mechanical energy equal to kinetic energy plus potential energy. तो इस तरह से हमारा मैकेनिकल एनर्जी क्या हो जाएगा, half M V square plus M G H, यानी काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी दोनों को ऐड कर देंगे। ऊर्जा संरक्षण का नियम भी मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर मैं देखिए ऊर्जा ना तो बनाई जा सकती है ना ही नष्ट की जा सकती है, तो मैंने आपको ये भी सारा बता दिया। प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में, सौर सेल में सौर ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में, जल विद्युत संयंत्र में पानी की यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में, और स्पीकर में विद्युत ऊर्जा जो है ध्वनि ऊर्जा में चेंज होती है। यहाँ पे प्रकाश बल्ब विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में, मुक्त गिरावट कोई भी चीज गिर रही तो स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में चेंज होती है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इसको कर सकते हैं। और देख लीजिए यहाँ पे शक्ति, कार्य करने की दर या ऊर्जा के हस्तांतरण की दर को शक्ति के रूप में जाना जाता है। गणितीय रूप से इसे इस तरह से डिनोट करते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया। और देखिए one kilo watt one thousand watt के बराबर होता है, ये भी बता दिया। ऊर्जा की वाणिज्यिक इकाई यानी कमर्शियल यूनिट जो मैंने आपको बताया, ये हो गया हमारा एक महीने में उपयोग की जाने वाली विद्युत ऊर्जा को इकाइयों में व्यक्त किया जाता है। One unit one kilo watt घंटे के बराबर होती है। इस तरह से मैंने फ्रेंड्स आपको ये भी बता दिया, one kilo watt hour equal to one kilo watt, इस तरह से। और देखिए ये जो है ये फ्रेंड जो मैंने कल आपको पढ़ाया था बल और ऊर्जा, जो Newton and law of motion वाले में, तो force and law of motion, तो वहाँ पे मैंने फ्रेंड्स आपको बल के बा-, बारे में सब कुछ पढ़ाया था। तो आप इसको, आप बोले थे मैंने वहाँ पे हिंदी में नहीं बताया था, तो आप इसमें हिंदी में इसको पढ़ सकते हैं ईजिली, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। क्योंकि मैं बोलती हूँ हिंदी में लेकिन लिखा रहता है सब कुछ इंग्लिश में, तो मैं समझ सकती हूँ। ऐसे मैं हिंदी में भी रख दिया करूँगी इस तरह से, तो ताकि आप उसको आसान, आसानी से पढ़ सकें। और देखिए मैंने आपको ये सब कुछ बताया था, बल एक गतिशील वस्तु को विराम पर ला सकता है, विराम वस्तु को गतिशील बना सकता है, चाल को बदल सकता है, दिशा को बदल सकता है, त्वरित या अत्वरित कर सकता है, यानी उसको एसिलरेट कर सकता है या फिर डिफॉर्म कर सकता है, उस वस्तु की आकृति आकार को बदल सकता है। और साथ संतुलित बल, असंतुलित बल भी मैंने आपको बताया था। वस्तु पर लागू सभी बलों का परिणाम शून्य हो जाता है तो संतुलित बल बोलते हैं, और बलों का परिणाम शून्य ना हो तो असंतुलित बल बोलते हैं। तो इसको आप यहाँ पे इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फिर फ्रेंड्स मैंने आपको गति का जो नियम बताया था इसको भी मैंने यहाँ पे हिंदी में दे दिया है, और यहाँ पे गति का दूसरा नियम भी है। फिर यहाँ पे मैंने आपको ये भी बताया था कि ऐसा क्यों करता है ये। ये हो गया हमारा गति का तीसरा नियम, ये जो मैंने आपको एक्शन रिएक्शन समझाया था। फिर हमारा रेखीय संवेग के संरक्षण का नियम, ये भी मैंने आपको सब कुछ बता दिया। तो फ्रेंड्स थैंक यू, इस वीडियो में यहीं तक। आई होप आपको बहुत मज़ा आया होगा, मैं अच्छे से अपना एफर्ट लगा सकी हूँ, मतलब आपको समझ में आया होगा सब कुछ। तो फ्रेंड्स अगर आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा तो प्लीज़ आप फीडबैक देना मत भूलना। बाकी आपकी मर्जी, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.